Hello everyone, welcome back to physics phantom. आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, I hope so. और जो 2023 का टाइम है इसमें आप सभी को जॉब मिल जाए और आपकी प्रिपरेशन को बहुत अच्छा करने के लिए और उसको बूस्ट करने के लिए मैं ऐसी शॉर्ट वीडियोस लेकर आती हूँ जहाँ पे ये वो टॉपिक्स होते हैं जो आपके एग्ज़ाम परस्पेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। प्लस मानिए अगर आपको कोई चीज़ टफ लगे या नहीं समझ में आ रही हो तो इन शॉर्ट वीडियोस की हेल्प से आपके वो टॉपिक्स कंप्लीट हो जाए। सो, अभी मैं आपको PERIODIC TABLE आधुनिक आवर्त सारणी करवा रही हूँ। इससे पहले वाले पार्ट में मैंने PERIODIC TABLE का एक पार्ट ऑलरेडी अपलोड किया है, इससे जस्ट पहले वाली वीडियो आज मैं उसका सेकंड पार्ट आपको करवा रही हूँ। देखिए अगर आपने नहीं देखी है फर्स्ट जो पार्ट मैंने अपलोड किया है, अगर आपने वो नहीं देखा है so let me tell you, मैंने फर्स्ट पार्ट में ये सब चीज़ें पढ़ाई हैं। PERIODIC TABLE का जो बेसिक CLASSIFICATION है वो क्या है, कैसे कैसे ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है, कितने ब्लॉक्स होते हैं, के एल एम एन शेल्स में कैसे डिवीजन होता है और जो ग्रुप्स होते हैं उनका क्या-क्या नाम होता है। तो ये सब चीज़ें मैं इससे फर्स्ट पार्ट में अपलोड कर चुकी हूँ, तो पहले आप उसको देखिएगा, उसके बाद ही इस वीडियो का देखने, इस वीडियो को देखना आपके लिए फ्रूटफुल होगा, अदरवाइज़ कोई यूज़ नहीं है सिवाय टाइम वेस्ट करने के। अब देखिए, अब मैं आज इसका आगे का पार्ट कंटिन्यू करती हूँ। मैंने यहाँ पे आपको बताया था कि जो 17 ग्रुप होता है उसे हम हेलोजन कहते हैं। तो अब देखिए हेलोजन क्या होते हैं, कौन से वाले जो एलिमेंट्स होते हैं उन्हें हम हेलोजन कहेंगे। अब मैं आपको ये समझाऊंगी, एक एक करके एक एक ग्रुप मैं आपको समझाऊंगी। हेलोजन जो कि ग्रुप 17 होता है, ठीक है, नोबल गैस जो कि ग्रुप 18 होता है। तो ये सब चीज़ें मैं अब आपको पढ़ाऊंगी जो मैंने यहाँ पे आपको शॉर्ट में दिखाया था। अब बात करते हैं हेलोजन। हेलोजन जो होते हैं वो होते हैं सॉल्ट फॉर्मर, मतलब कि सॉल्ट का मतलब होता है लवण। तो जो लवण बनाने वाले एलिमेंट्स होते हैं उसे हम हेलोजन कहते हैं। और हेलोजन में आपके पास में 17 ग्रुप के एलिमेंट आते हैं। आपसे कई बार एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि इन एलिमेंट्स में से कौन सा हेलोजन है और कौन सा नहीं है, या जो आपको एलिमेंट्स दे दिए जाएंगे और आपसे पूछा जाएगा कि इन एलिमेंट्स में से कौन सा ग्रुप 17 का एलिमेंट है। तो ये चीज़ आपको कैसे पता लगेगी, कैसे आपको याद रखना है, तो उसके लिए सिंपल सा आपको सेवनटीन्थ ग्रुप के जो एलिमेंट्स हैं उनके आपको याद रखने हैं कौन-कौन से एलिमेंट्स उसमें आते हैं। तो सबसे पहले आता है फ्लोरीन, जिसे एफ से डिनोट किया जाता है। Second one is chlorine, C L से डिनोट करेंगे। Bromine B R, iodine I and astatine A T. तो ये हमारे सेवनटीन्थ ग्रुप के एलिमेंट्स हैं। और इसके लिए मैंने एक शॉर्ट नोट भी लिखा है, यहाँ पे आप देखिए, जो एस्टेटाइन है ना, ये एक रेयरेस्ट नेचुरल अकरिंग एलिमेंट है अर्थ के ऊपर।
अब एक बात को समझिए, जो PERIODIC TABLE है, आधुनिक आवर्त सारणी है, इसमें इन टोटल हमारे पास 118 एलिमेंट है, जिसमें से 90 अराउंड एलिमेंट जो हैं वो नेचुरली प्राकृतिक रूप से अर्थ क्रस्ट में पाए गए थे और उनको PERIODIC TABLE में ऐड किया गया है। और जो एस्टेटाइन है, जो कि सेवनटीन्थ ग्रुप हेलोजन है, वो एक रेयरेस्ट नेचुरल अकरिंग एलिमेंट है जो कि हमारी अर्थ पर पाया जाता है। अब यहाँ पे देखिए, फर्स्ट पॉइंट तो आपको ये याद रखना है हेलोजन के लिए कि ये सॉल्ट फॉर्मर होते हैं, लवण बनाने वाले होते हैं और इन्हें सेवनटीन्थ ग्रुप में रखा जाता है। मतलब कि जो हेलोजन है वो सेवनटीन्थ ग्रुप का एलिमेंट है, जिसके अंदर क्या क्या चीज़ें इंक्लूड हैं। फ्लोरीन हो गया F, chlorine C L, bromine B R, iodine I and astatine. तो ये जो एलिमेंट्स हैं ये सेवनटीन्थ ग्रुप में आते हैं और इन्हें हम हेलोजन्स कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये सॉल्ट देते हैं, लवण बनाते हैं। कब? जब ये मेटल धातु के साथ में रिएक्ट करते हैं तो। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि जो हेलोजन्स हैं उनकी फॉर्मेशन कैसे होती है। तो मेटल के साथ में, धातुओं के साथ में इनकी अभिक्रिया होती है और फिर सॉल्ट का निर्माण होता है, इसलिए इन्हें हम हेलोजन कहते हैं। अब देखिए नोट में मैंने यहाँ पे दे रखा है, और एक बात याद रखिएगा कि जो भी पॉइंट्स नोट में आपको दे रखे होते हैं वो एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में हमेशा जो एक्सेप्शंस होती है ना उनसे ज़्यादातर क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो अगर नोट में देखें तो यहाँ पे देखिए आयोडीन और ब्रोमाइन जो है ना ये हेलोजन्स हैं, लेकिन ये किसके साथ में रिएक्ट नहीं करते, वाटर के साथ में रिएक्ट नहीं करते हैं। अब क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा सकता है, सेवनटीन्थ ग्रुप के सत्रहवें समूह के ऐसे कौन से एलिमेंट हैं या ऐसे कौन से एलिमेंट्स हैं, मतलब एक या एक से ज़्यादा कौन से ऐसे एलिमेंट हैं जो कि वाटर पानी के साथ में कोई अभिक्रिया नहीं करते हैं। तो आंसर देंगे आयोडीन और ब्रोमीन। अगर क्वेश्चन आता है कि जो हेलोजन्स हैं वो किसके साथ में रिएक्ट करके सॉल्ट फॉर्मेशन करते हैं, लवण का निर्माण करते हैं, तो आंसर आपको देना है मेटल्स। अगर आपसे सेवनटीन ग्रुप के एलिमेंट्स को पूछा जाए कि सेवनटीन ग्रुप के एलिमेंट्स को हम क्या कहते हैं, तो देखिए आपको ये सब ऑप्शन में मिलेंगे, transition metals, metalloids, alkali earth metal, halogen. तो आपको याद रखना है सेवनटीन्थ ग्रुप के जो एलिमेंट्स होते हैं उन्हें हम हेलोजन कहते हैं। और लास्ट क्वेश्चन इसमें यह आता है कि जो हेलोजन है उनमें कौन-कौन से एलिमेंट्स आते हैं, fluorine, chlorine, bromine, iodine and astatine. तो ये आपका हो गया हेलोजन का कंसेप्ट पूरा कंप्लीट। Now अगर यहाँ तक कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Now halogens के बाद में नेक्स्ट आता है हमारा टॉपिक नोबल गैस।
नोबल गैस में देखिए कोई भी जो ग्रुप ऑफ गैसेस हो गया जो रिएक्ट नहीं करता अदर केमिकल्स के साथ में, मतलब कि नोबल गैसेस को हिंदी में हम अक्रिय गैस भी कहते हैं। तो ये जो ग्रुप होता है ये किसी भी और एलिमेंट के साथ में और रिएक्ट नहीं करते हैं और केमिकल्स के साथ में रिएक्ट नहीं करते हैं, तो ऐसे टाइप की जो ग्रुप ऑफ गैसेस होती हैं उसे हम नोबल गैसेस अक्रिय गैस कहते हैं। अब जो नोबल गैसेस हैं उनकी एक प्रॉपर्टी होती है कि इनका जो रिएक्शन रेट होता है वो बहुत ही लो होता है, बहुत ही स्लो ना के बराबर होता है और इन्हें हम इनर्ट गैस भी कहते हैं। अगर क्वेश्चन आ जाए कि नोबल गैस को और क्या कहा जाता है तो वो इनर्ट गैस है। कई बार एग्जामिनर आपको क्वेश्चंस ना घुमा के दे देते हैं, तो उसमें आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो इनर्ट गैस हैं वो कौन से ग्रुप में आती हैं PERIODIC TABLE में। तो आपको याद रखना है कि जो ग्रुप 18 है उसमें नोबल गैसेस आती हैं। नोबल गैसेस को ही इनर्ट गैस कहा जाता है और इन्हें नोबल गैस क्यों कहा जाता है या कैसे जो गैसेस है उनका ग्रुप 18वां ग्रुप होता है, तो ये वो ग्रुप्स होते हैं जो अक्रिय गैस होती हैं जो किसी भी केमिकल के साथ में रिएक्ट नहीं करती हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है नोबल गैसेस के लिए। अब और आगे पॉइंट्स हम देखते हैं। आगे देखिए, all the noble gases have full outer shell. जो नोबल गैसेस होती है ना, इनके अंदर जो आउटर शेल होता है वो क्या होता है, पूरी तरीके से फिल होता है 8 इलेक्ट्रॉन्स के साथ में। फॉर एग्जाम्पल जो आउटर शेल है ना उसमें देखिए डिवीजन कैसे होता है, के एल एम एन, ये हमारे पास 4 शेल होते हैं। तो नोबल गैसेस को इनका नंबर बहुत ज़्यादा होता है, तो आप जब इनको इले-, इसमें शेल्स में पुट करते हैं तो जो भी आउटर शेल होगा, मानिए एल है या एम है या एन है, तो ये कम्प्लीटली फिल होगा विद 8 इलेक्ट्रॉन्स। इसके अलावा जो, अ, ये जो आउटर शेल है इनका पूरा कंप्लीट है 8 इलेक्ट्रॉन्स के साथ में। आपको अगर न्यूलैंड का याद है तो उन्होंने हमें अष्टांग नियम दिया था जिन्हें हम ऑक्टेट रूल कहते हैं। तो उस अकॉर्डिंग आपको याद रखना है कि अगर आउटर मोस्ट शेल पूरी तरीके से फुल है तो it means कि ये काफ़ी ज़्यादा खुश हैं और इन्हें और एलिमेंट्स की ज़रूरत नहीं है, मतलब कि ये अपने आप में ही फुलफिल हैं, इन्हें और एलिमेंट्स की ज़रूरत नहीं होती है। और इसके अलावा ये अक्रिय गैस होती हैं तो ये रेयरली किसी और एलिमेंट के साथ में कंबाइन होके कंपाउंड बनाती हैं, ये अपने आप में ही सेपरेट होती हैं, इसीलिए इनको सबसे अलग सबसे लास्ट ग्रुप में रखा गया है। सो आपको याद रखना है नोबल गैसेस को हम इनर्ट गैसेस भी कहते हैं और ये अक्रिय गैसेस होती हैं, इन्हें 18वें ग्रुप में रखा जाता है। इसके अलावा ये और किसी केमिकल के साथ में ईजिली रिएक्टेबल नहीं होती हैं और इनका जो आउटर मोस्ट जो बाहरी जो शेल होता है वो पूरी तरीके से फिल होता है विद 8 इलेक्ट्रॉन्स, तो इन्हें और किसी एलिमेंट की ज़रूरत नहीं होती है रिएक्शन के लिए।
इसके अलावा कुछ और यहाँ पे की पॉइंट्स दे रखे हैं जो ये है नोबल गैसेस, इनके लिए कुछ और की पॉइंट्स हैं, जैसे कि ये कलरलेस होती हैं, इनका अपना कोई कलर नहीं होता, ऑडरलेस रहती है, मतलब इनकी कोई स्मेल फ्रेगरेंस भी नहीं होती। और ये मोनोएटॉमिक गैसेस हैं जो कि रूम टेम्परेचर और प्रेशर पे, मतलब कि जो रूम टेम्परेचर होता है, कमरे का जो ताप और प्रेशर होता है, दाब, उसके ऊपर, यहाँ दाब लिख सकते हैं आप, और टेम्परेचर जो होता है वो होता है तापमान। तो जो कमरे का ताप होता है और जो दाब होता है उस पर ये गैसेस कैसी हैं, कलरलेस, इनका कोई कलर नहीं है, ऑडरलेस मतलब इनकी कोई स्मेल या फ्रेगरेंस भी नहीं है। और मोनोएटॉमिक का मतलब होता है सिंगल एटम, मोनो का मतलब होता है एक, तो ये एक सिंगल एटॉमिक होते हैं, क्योंकि यहाँ मैंने ऊपर आपको बताया कि इन्हें और एलिमेंट्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती है रिएक्ट करने के लिए। लास्ट पॉइंट आता है नोबल गैस के लिए, ये जो है इसे ज़ीरो ग्रुप भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इनकी ज़ीरो वैलेंसी होती है। ज़ीरो वैलेंसी इसलिए क्योंकि इनके आउटर मोस्ट में एट इलेक्ट्रॉन्स पूरे होते हैं और ये और एलिमेंट्स के साथ में कंबाइन भी नहीं होती हैं कंपाउंड फॉर्मेशन के लिए। सो, ये आपके पास देखिए नोबल गैसेस से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स थे, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, स्पेशली जो अभी आपका DRDO का सीएचएसएल का पेपर आ रहा है ना, उसमें तो मान लीजिए कि ये टॉपिक आएगा ही आएगा और आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। तो इनको प्लीज़ अच्छे से पढ़िएगा और अगर कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं उसके लिए। नाउ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें इसके थर्ड पार्ट में मैं आपको अल्कली मेटल्स, ट्रांजिशन मेटल्स, ये सब चीज़ें क्या होती हैं इसके बारे में पढ़ाऊँगी। सो प्लीज़ वीडियो को भर के लाइक करिए, जितने देखते हैं, चाहे आप लोग लास्ट तक देख रहे हैं या नहीं, बट अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए। बहुत एफर्ट्स लगते हैं, लिटरली बोल रही हूँ, बहुत मेहनत लगती है वीडियो रिकॉर्ड करने में। सो प्लीज़ लाइक करिएगा, आपका सपोर्ट मुझे चाहिए और बहुत ज़रूरत है इस चीज़ की मुझे। और इसके अलावा आप मुझे INSTAGRAM पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। नाउ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, and thank you so much.